बिस्मिल्लायरह्मान रहीम, सलाम वालेकुम दोस्तों इसले लेक्चर में हमने स्प्रेटशीट के अंदर डेटा को इंजर्ट करना इसी भी सेल के अंदर मौजूद डेटा को मोडिफाय करना और नियू सेल्स रॉस एंड को इंजर्ट और डिलीट करना सिखा था आज के लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे एक नया टॉपिक सल्रेफरेंसिंग का, जुस्तों सल्रेफरेंसिंग क्या है? The cell referencing is the method by which you can refer to a cell और series of cells in a formula यानि spreadsheet में जब भी आप formula लेते हैं तो दरसल वहाँ आप बूस कर रहे होते हैं cell referencing के method को क्योंकि वहाँ आप directly किसी values तर calculation पर फॉर्म नहीं कर वा रहे होते बलकि आप वहाँ formula में देते हैं उन cells का reference अगर यहाँ पर आप देखें तो मुझे इन दो values को आपस में प्लस करवाना है तो होना तो यह चाहिए था कि मैं formula में लिखती 1 plus 2 लेकिन दोस्तों यहाँ मैंने यूज किया है cell referencing के method को यानि यहाँ पर मैंने इन दो values के जो cells है उनका reference यहाँ पर दिया है अब होगा क्या दोस्तों आपका spreadsheet का software इन दोनों cells पर जाएगा और यह cells पर जाने के बाद उनकी values को उठा कर लाएगा और उठाने के बाद इनके उपर जो भी आप calculation perform करवाना चाहते हैं वो perform कर देगा दोस्तों इसका एक फायदा यह भी है कि आप अगर cell referencing को use कर रहे होते हैं तो आप जितने भी cells के अंदर values पढ़ी हैं आपको इनका reference चेंज करना है अगर मान ले अभी आपको इन दो values को प् अगर आपका जो answer है वो automatically आप जो चाहते हैं वो आजाएगा तो दोस्तों का फायदा क्या है इस तुर्ट यहां पर इस तर्ट ने इस फॉमूले को बताया कि जो डेट इन इंस में क्या पड़ा हुआ है जैसे कि अब आपने देखा था कि यहां पर इस तर्ट ने इस पॉम सिंद्र है यह पहले इनल्स पर गया, ह doing this subjectayo इनकी वेल्यूस को उठा कर लाया उठाने के बाद 梅नके बाद इस new values इस formula को यहती ओर और इसे फाइदा इसला राफ्रेंसिंग नहां होता है तो आप किस तरह से वैल्यू को प्लस करते हैं मान दे अगर आपको एक बहुत दो बड़े-बड़े यूज नंबर्स को आपसे प्लस करना है तो आपको फॉर्मुला में वह नंबर्स ही टाइप करने पड़ते हैं यहां भी आप देख सकत अगर यहां लिखेंगे तो सकता है उन कॉंटिटी को लिखने में आपसे कोई मिस्टेक हो जाए जिसका असल आपके पूरे बिजनेस पर भी पर सकता है तो इसके लिए सब्सक्राइब बहुत ही जादा है क्योंकि आपको इसके अंदर बड़ी-बड़ी वैल्यू नहीं लि खैस répabad अन्हीं मुला में ढश्वानधस को सब्सक्राइब करें उन के ऐसे जैसे के अगर कोई सेल है इस तरह से यइनि अगर आपकी वैल्यु पढ़ी है इस ऐ तो आप इसको refer क्या करेंगे आप इस cell का address उस formula में लिखेंगे जो के इस वक्त है A1 तो याद रखें हमेशा जो हम cell को refer करते हैं वो उनके addresses से refer करते हैं और एक और एहम बात कि अगर आपका formula इस तरह से आपके पास यहां पर चार से जिनकी values को आपस में आपको प्लस करना है तो आप उनको प्लस करने के लिए यह formula लिखेंगे इसके इलावा भी आपको spreadsheet फीचर प्रोवाइड करती है जिसके जरीए आपको तमाम cells के reference लिखने की ज़रुवत नहीं है बस जस्ट आपने cell first cell का और last cell का आपने reference देना है और बीच में लगा देना है colon first spreadsheet automatically उन cells के बीच में जितने भी cells हैं उनकी values को भी उठा कर लिए यह formula है यह आप इस तरह से भी लिख सकते हैं यानि आप लिखेंगे address of first cell उसके बाद आप इस तरह का colon लगाएंगे और फिर लिखेंगे address of last दोस्तों बताने यह तो मैंने सिर्फ चंद cell reference दिये हैं मतलब चंद cells के reference यहां पर लिखेंगे हैं जब हम बड़ी-बड़ी companies spreadsheet पर काम कर रही होती है तो वह लाकों cells के addresses को आपको यह feature provide किया है जिसके जरी आपको सिर्फ दो cells के addresses लिखने हैं और बीच में just colon लगा देना है तो automatically आपका आपकी spreadsheet तमाम cells जो भी इन दोनों cells के बीच में होंगे उनकी values को उठा कर ले आएगा और दोस्तों cell referencing की दो types होती है relative referencing और absolute referencing relative referencing क्या है when a formula contains relative referencing then when it is copied from one cell to another the spreadsheet does not create an exact copy of the formula दोसों यहाँ पर याद रखेगा does not create an exact copy यानि उसकी बिल्कुल exact copy create नहीं कर सकता करता यानि दोस्तों एक cell है जिसमें आपने formula लिखा है A1 प्लस A2 अब जब आप इस formula को उसी cell के बिल्कुल नीचे बारे cell के अंदर copy करेंगे तो अब spreadsheet वो formula बिल्कुल होना तो यह चाहिए कि copy का मतलब तो यह होता है ना कि जो भी चीज़ आपने copy की है वो बिल्कुल exact जाके वैसी की वैसी जाके paste कर दें लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा रिलेटिव रेस्टरंस में वो बिल्कुल exact copy नहीं होगा बलके it will change cell address relative to the raw and column they are moved यानि वो उस फॉर्मूले में जो अग्रेस है उन्हें तबदील कर देगा उस नए cell के raw and columns के इसाफ से आपने spreadsheet में एक formula लिखा A1 आपने इस cell C1 के अंदर यह formula लिखा A1 प्लस B1 इन दोनों values को आपस में प्रस करवाने के लिए आपने यह formula लिखा अब आप चाहते हैं कि आप इस formula को इस cell C2 के अंदर भी copy कर आप पहले सबसे पहले इसको copy करेंगे copy करने के बाद आप इस C2 cell के अंदर जब इसको paste करेंगे तो आप देखिएगा कि यहां पर इसका यह जो cell addresses है यह change हो जाएंगे यह देखिए अब यहां पर A1 प्लस B1 नहीं आया यहां पर आया है A2 प्लस B2 यानि इस relative cell referencing में जब भ कर रहे होते हैं तो उन cells के laws and columns के हिसाब से यह अपने आपको change कर लिता है अभी आपका cell C2 था जिसके अंदर जो cell addresses थे वो A2 और B2 थे तो आपने तो यहां पर इसने उनी इसके हिसाब से अपना formula change कर दिया तो यह कहलाएगी relative referencing और दोस्तों by default हमारे spreadsheets होती है उनमें हम पेस्ट होता है और दोस्तों यह बहुत काम की भी होती है जब भी आपको लाको करोड़ों जो है formula लगाने होते हैं हर एक सल पर जो है आपको अलग से formula लिखने की जरूरत नहीं होती बलकि automatically आपका spreadsheet जो है वो formula को change कर देता है लेकिन अक्सर हम चाहते हैं कि आप हमारी जो rows and columns के हिसाब से formula change ना हो बलकि किसी भी fix draw या column पर ही वो formula apply हो तो उसके लिए जो referencing यूज की जाती है वो कहलाती है absolute referencing for example अभी हमने cells C1 में formula लिखा था A1 प्लस B1 और cells 2C2 में जब हमने उसे copy किया था तो formula उन cells के हिसाब से change हो गया था अब अगर हम उस formula को change करना नहीं चाहते ह हम चाहते हैं कि हर एक cell में same formula रहे which is A1 प्लस B1 तो वो कैसे होगा दोसों वो होगा इस तरह से absolute referencing is accomplished by dollar sign with in the cell address in the formula क्यानि आप उस formula में जो cell का address होंगे उनके दर्मियान dollar का sign लगा देंगे इस तरह से तो अब आप जब भी इसको copy करेंगे तो हमेशा यही address copy होगा यही address अग अब ही हमने यहाँ पर लिखा हुआ था यह formula लिखा था which is A1 प्लस B1 और इसको absolute बनाने के लिए हमने इसकी rows and columns के साथ dollar का sign लगा दिया था अब मैंने इसको copy किया इस तरह से और copy करने के बाद मैंने इसको paste कर दिया अपने cell C2 में तो दोस्तों देखिए अब इसने formula को इन इसी तरीके से fixed है तो दोस्तों यह जो चीज़ा यह कहलाती है absolute referencing जिसके अंदर formula cells के हिसाब से change नहीं होता अब आईए इसकी practical implementation को दोस्तों cell referencing में जब भी आपको इस formula लिखते हैं इस spreadsheets के अंदर तो आप कभी भी जो भी calculation perform करवाना चारते हैं वो आप values पर perform नहीं करते बलके आप देते हैं वो values जिन भी cells में पड़ी हैं उन cells का reference आप फर्मूला में लिखते हैं यानि आप देंगे उन cells का reference जहां पर यह values पड़ी हैं तो दोस्तों यह method कहलाता है cell referencing का क्योंकि आम तौर पर आप spreadsheets के अंदर formulas में यूज करते हैं अब cell referencing के बाद जो दूसरी चीज आती है वो है relative reference दोस्तों cell referencing के बाद जो दूसरी चीज में वो है relative reference यानि for example अभी मुझे इन दोनों cells को आपसे प्लेस करवाना है तो मैं यहापर formula दोंगी प्लेस टू A1 प्लेस B1 अब अगर मैं इस formula को बाते cells के अंदर copy करना चाहती हूं तो मैं copy करने के लिए इस cursor को यहाँ पर यानि यहाँ पर लेकर आऊंगी जैसे यह plus का sign बनेगा तो मैं इसको जितने cells में मुझे इसे copy करना है मैं वहाँ तक इसको ड्रैक कर दूंगी दोस्तों ड्रैक करने के बाद आप देख सकते हैं कि जो मैंने formula दिया था उसके रिजर्स यहाँ पर शो हो गए लेकिन क्या जो मैंने formula copy किया है वो बेकुल exact जैसे मैंने formula लिखा था A1 प्लस B1 वैसे ही हुआ है दोस्त कि इसने अपने आपको इन cells से related जो के इसके cells है विचिस A2 प्लस B2 A2 एं B2 उसके इसाब से अपने आपको चेंज कर लिया है इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर भी देखें तो यहाँ पर यह formula बन गया है A3 A3 प्लस B3 तो यह चीज़ कहलाती है relative referencing जिसके अंदर आप जो ह Automatically spreadsheet का यह feature है कि Automatically आपके cells के हिसाब से formula को चेंज कर देता है तो दोस्तों यह चीज़ कहलाती है relative referencing जो के by default spreadsheet के अंदर आपको मिलेगी जब भी आप cells के अंदर मौजूद formula को copy करेंगे अब अगर आप चाहते हैं कि आपका formula with respect to the cell चेंज ना हो यह उसके laws and problems उस cell के हिसाब स जहां पर आपने इसे copy किया है उसके इसाथ से चेंज ना हो तो उसके लिए आप यूज करते हैं absolute referencing और absolute referencing क्या है दोस्तों अभी हमने relative referencing देखी दे जिसके अंदर जब हमने cause formula को copy किया था दूशे cells में तो formula with respect to the cell जिसके अंदर हमने उसको copy किया था उस cell के हिसाब से उस cell की rows and columns के हिसाब से उसे अपने आपको change कर लिया था अब अगर मैं चाहती हूँ कि यही same formula जितनी भी rows में मैं जितनी भी cells में copy करूं तो यह exact formula वैसा ही copy हो इसके अंदर उन cells की rows and columns के हिसाब से changing ना हो तो मैं इसके लिए इस्तमाल करूंगी absolute referencing और absolute referencing इस तरह से इस्तमाल होगी मैं इसके अंदर rows and columns को fix कर दूंगी by applying dollar sign तो दोस्तों यहाँ पर जो column आपको नजर आ रहा है आप सबसे पहले इसके आगे जो है आप dollar का sign लगाएंगे इसके बाद आप लिखेंगे column name उसके बाद आप raw के आगे भी dollar का sign लगा देंगे इस तरह से इसी तरीके से अब यह cell का address है इसके अंदर भी यह column और यह row इन दोनों के आगे आप लगा देंगे dollar का sign तो दोस्तों अब यह आपका formula जो है यह absolute referencing के थरूँ आपका formula बन गया है अब जब हम इसको copy करके दूसरे cells में paste करेंगे तो आप देखिएगा कि यह formula जो है यह अपने आपको change नहीं करेग कि मैंने जितने भी cells पर मुझे यह formula apply करना है मैंने वहां तर इसको drag कर दिया और drag करने के बाद आप देख सकते हैं कि उसने उस formula ने अपने आपको change नहीं किया इसलिए इसका results भी तमाम cells में same आ रहा है यह देखिए दोस्तों यहाँ पर है यह formula a1 plus b1 जैसा कि हमने लिखा अब इस cell में देखें cell c2 में यहां पर भी formula यही है इस तरीके से cell 3 के अंदर भी formula यही है इस तरीके से cell 4, 5, 6 जितने भी cells है उनमें यह formula है जिए मिन्स कि यहां पर हमने absolute referencing apply किये दोस्तों जहां कहीं भी आपको formula को fix रखना हो वहां पर आप absolute referencing apply करेंगे चाहां पर आपको यह formula है वो with respect to the cell इसके rows and columns की respect से change हो वहां पर आप relative referencing apply करेंगे तो दोस्तों यह था cell referencing अगले lecture में हम एक नए topic का आगास करेंगे विच इस नेम ग्रेंजिस तक तक के लिए अल्ला हाफिस